Good morning students, EAD ONLINE CLASSES के ऑनलाइन पोर्टल में आप सभी लोगों का स्वागत है। जैसा कि आप सभी लोगों को पता है कि डेली मॉर्निंग में हम लोग यूथ के लिए प्रैक्टिस सेट को करते हैं, इसी को देखते हुए हम लोग आज हम लोग 55 क्वेश्चंस टोटल हम लोग सिविल इंजीनियरिंग के आज हम लोग कवर करेंगे। और आप लोगों को पता है कि कल है आप लोगों का सिविल इंजीनियरिंग का एग्जाम, कल एंड परसों आप लोगों का एग्जाम है, ठीक है। तो कल दो शिफ्ट में आप लोगों का एग्जाम है, उसका हम लोग एनालिसिस भी करेंगे, ठीक है। अब आप लोगों ने क्या करना है, अच्छे से अपना रिवाइज करना है आप लोगों ने। पेपर अगर हम बात करें मैकेनिकल के पेपर की बात करें तो मैकेनिकल में जो कोर ब्रांच का पेपर, कहने का मतलब मैकेनिकल के जो क्वेश्चन थे वो आपके इजी टू मॉडरेट थे, ऐसे ही आपका पेपर भी आएगा, बस आप लोग मिस्टेक्स नहीं करेंगे, ठीक है। ज्यादा से ज्यादा चीजों को रिवाइज करो जो चीज आप लोग पढ़ चुके हो। चलिए, ठीक है, चलिए तो सभी स्टूडेंट्स क्लास को एक बार शेयर कर दें, देन उसके बाद हम लोग स्टार्ट करते हैं आज की क्लास। आज के क्वेश्चंस की बात करें तो टोटल 55 क्वेश्चंस है आप लोगों के, 55 क्वेश्चंस आप लोगों के, जस्ट वेट, 55 क्वेश्चंस अगर हम बात करें तो 55 क्वेश्चंस आप लोगों के, 55 के 55 क्वेश्चंस आप लोगों के सिविल के हैं और साथ ही साथ 10 क्वेश्चंस मैंने आप लोगों के लिए जीके के लिए भी रखे हैं, ठीक है। क्योंकि सुनने में आपका अगर हम बात करें तो मैकेनिकल में मैकेनिकल के जो क्वेश्चंस थे वो काफी अच्छे थे। इसी तरीके से आप लोगों का भी इजी टू मॉडरेट पेपर ही आएगा, बस नॉन टेक को आप लोगों ने अच्छे से अटेम्प्ट करना है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। यहाँ पे पहले कुछ इन्फॉर्मेशन आप लोगों के साथ शेयर करते हैं। यूके ट्रिपल एसएससी जेई पीएचएल का फुल सिलेबस का ऑनलाइन कोर्स है, साथ ही साथ इसमें आप लोगों को प्रैक्टिस पेपर्स भी अवेलेबल है। अगर आप लोग इंटरेस्टेड हैं, कंटेंट को अच्छे से प्रिपेयर करना चाहते हैं तो आप लोग इस कोर्स के साथ जा सकते हैं। सेकंड हम लोग बात करें तो राजस्थान जेई का फुल सिलेबस का कोर्स है, इसमें आप लोगों की राजस्थान की जीके भी अवेलेबल है। थर्ड अगर हम बात करें तो यूपीपीएससी का फुल सिलेबस का कोर्स है, इसमें आप लोगों की हिंदी जीके दोनों अवेलेबल है। स्टार्ट करते हैं आज के सेशन को। तो सभी स्टूडेंट्स क्लास को शेयर कर दें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क कर दें, ठीक है। आप लोगों का अगर हम बात करें सिविल का तो सिविल का 29 को एग्जाम है और 30 को एग्जाम है, ठीक है। स्टार्ट करते हैं फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे, आंसर्स करो आराम से 55 के 55 क्वेश्चंस को इस तरीके से आंसर्स करो जैसे कि आप लोग एग्जाम हॉल में आंसर्स करोगे। देखो फर्स्ट क्वेश्चन आप लोगों की स्क्रीन पे क्वेश्चन है value of the free board in canal for discharge between 30 to 150 cumecs. अगर 30 से 150 क्यूमेक में आप लोगों का डिस्चार्ज है तो फ्री बोर्ड की वैल्यू क्या होगी? तो 0.5, 0.6, 0.75, 0.90। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होगा? यस, सभी लोगों का कल एग्जाम है, ठीक है। तो कल मॉर्निंग में आप लोगों की क्लास नहीं होगी और आप लोगों का शाम को 5 बजे आप लोगों का, आप लोगों का एनालिसिस होगा, ठीक है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो कि फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए। देखिए सभी लोग डी आंसर्स के साथ, देखो ध्यान रखना ये डेटाबेस क्वेश्चन आप लोगों से पूछे जा सकते हैं। मैकेनिकल में भी ज्यादा पेपर आप लोगों का लेंथी नहीं आया है, ठीक है। न्यूमेरिकल का पोर्शन ज्यादा नहीं था फर्स्ट वाली शिफ्ट में, तो इसी तरीके से आप लोगों का पेपर भी होगा। अगर हम अप टू 5 क्यूमेक्स की बात करते हैं तो हम लोग फ्री बोर्ड कहते हैं पॉइंट फाइव। इसी तरीके से पाँच से दस की अगर हम लोग बात करते हैं तो हम लोग फ्री बोर्ड कहते हैं पॉइंट सिक्स। अगर हम लोग दस से तीस की बात करते हैं तो फ्री बोर्ड हम लोग कहते हैं पॉइंट सेवन फाइव। इसी तरीके से थर्टी से वन फिफ्टी की अगर हम बात करते हैं तो हमारा फ्री बोर्ड होता है आप लोगों का पॉइंट नाइन जीरो और ग्रेटर देन वन फिफ्टी की बात करें तो हम लोग कहते हैं कि वन। इसका मतलब आंसर आप लोगों का क्या जा रहा है, पॉइंट नाइन जीरो आप लोगों का आंसर जा रहा है। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। तो सभी लोग करेक्ट आंसर्स करते हुए और इस टेबल को भी आप लोग याद कर लो कि पांच तक अगर बात है तो पॉइंट फाइव, पांच से दस पॉइंट सिक्स, तीस से एक सौ पचास में पॉइंट नाइन जीरो, ग्रेटर देन एक सौ पचास में आपकी वन वैल्यू करेक्ट होगी। यस, तो काफी लोगों का कल है, काफी लोगों का परसों एग्जाम है, ठीक है। चलो आगे चलते हैं हम लोग सेकंड क्वेश्चन के साथ। Manholes on sewer lines are provided for. अगर आप लोगों से बोला जाता है कि मैनहोल्स को हम लोग प्रोवाइड कर रहे हैं सीवर लाइंस में, तो हम लोग किस लिए प्रोवाइड करते हैं? पीरियोडिक क्लीनिंग के लिए, या ऑप्शन नंबर बी को आंसर मार्क करोगे या सी के साथ या डी के साथ। सभी लोग आंसर जरूर करें, ठीक है। और सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं। अब इस क्वेश्चन का आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? अगर हम लोग सीवर लाइंस में मैनहोल्स को प्रोवाइड करते हैं, इसका मतलब क्या है? आराम से सोच समझ के आंसर्स करो। 55 क्वेश्चंस आप लोगों के सिविल के हैं, 10 क्वेश्चन आप लोगों के जीके जीएस के हैं। वेरी गुड। अगर मैनहोल्स की बात करते हैं तो हम लोग क्या कहते हैं कि पीरियोडिक क्लीनिंग। अगर हम लोगों को क्या करना है, उसमें क्लीनिंग करनी है, इसीलिए हम लोग क्या करते हैं, मैनहोल्स को प्रोवाइड करते हैं अपनी सीवर लाइंस में। आगे चलते हैं थर्ड क्वेश्चन के साथ। The permissible dissolved solid for drinking water as per BIS is. अगर हम परमिसिबल डिसॉल्व सॉलिड की बात करें ड्रिंकिंग वाटर के लिए तो कितनी होती है? 200, 330, 410, 500। तो सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का। आ देखो जिस तरीके से आप अभी तक पढ़ते हुए आए हो सेम इसी तरीके से आपने पढ़ना है और कल आप लोगों ने एग्जाम देने जाना है। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए? अगर आप लोगों से परमिसिबल डिसॉल्व सॉलिड पूछा जाता है तो ड्रिंकिंग वाटर के लिए कितना होता है? तो सभी लोग आंसर्स करते हुए 500, 500 मिलीग्राम पर लीटर आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। अगर आप लोगों से डिसॉल्व सॉलिड कंटेंट पूछा जाता है किसमें, ड्रिंकिंग वाटर में, तो right answer option number D आप लोगों का करेक्ट आंसर। फोर्थ क्वेश्चन पे चलते हैं। If the failure of the finite slope occurs in which the failure surface passes below the toe is known as, कहने का मतलब कि टो के बिलो आप लोगों को क्या हो रहा है, फेलियर आपका अकर कर रहा है, तो इसका मतलब ये कौन सा फेलियर है, slope failure, face failure, base failure या टो फेलियर। आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी मार्क करें और सभी लोगों ने वीडियो को लाइक एंड शेयर करना है। अब इस क्वेश्चन में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? फाइनाइट स्लोप में अगर हम लोग बात करें बिलो दी टो, अगर टो बोला होता तो हमारा टो फेलियर होता, लेकिन अगर बिलो दी टो बोला है तो इसका मतलब ये क्या है, वेरी गुड, इसका मतलब ये हमारा बेस फेलियर है। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं।
इस क्वेश्चन को देखते हैं कौन करेक्ट आंसर्स करके बताते हैं। लेंथ और डायमीटर का रेशियो आप लोगों से बोला गया है किसके लिए? ट्राई एक्सियल टेस्ट के लिए। उसमें जो हम लोग सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन यूज करते हैं उसका लेंथ और डायमीटर का रेशियो क्या होता है? One, one, one point five, two या टू पॉइंट फाइव के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। अब देखते हैं इस क्वेश्चन का आंसर्स कौन करेक्ट करके बताते हैं। फिफ्थ का सी आंसर्स के साथ सभी लोग। देखो लेंथ की अगर हम बात करें सिलेंड्रिकल स्पेसिमेन की, लेंथ और डायमीटर का रेशियो आप लोगों से बोला है। लेंथ और डायमीटर की अगर हम बात करें तो 75 अपॉन आप लोगों का डायमीटर की बात करें तो 37.5 mm। तो यहाँ से अगर हम लोग कहें तो दो आप लोगों का आंसर आ जाएगा, इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। वेरी गुड, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इलेक्ट्रॉनिक थियोडोलाइट की अगर बात की जाए जिसमें हम लोग हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल सर्कल्स की बात करें, ये किसके बने होते हैं? Is made of, option number A को मार्क करोगे कि glass having specially coded graduation read by photo, या स्पेशल मेटल के बने होते हैं, या स्टील प्लेट्स के बने होते हैं, या प्लास्टिक के बने होते हैं। सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का। और सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएँ। सिक्स क्वेश्चन में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? तो इंजीनियर संतोष कुमार जी, ऋषि कुमार जी, अजय जी, प्रियंका जी, चंदन कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। अब आप लोगों का आंसर्स क्या होगा? हॉरिजॉन्टल एंड वर्टिकल सर्कल्स हमारे किसके बने होते हैं? तो देखिए कुछ लोग ए आंसर्स के साथ, कुछ लोग, तो आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? Steel plate with specially coded graduation, special metal read electronically. अब देखो पहली बात इलेक्ट्रॉनिक थियोडोलाइट है तो इलेक्ट्रॉनिकली तो हम लोगों को देखने को मिलेगा, तो हम लोग कहते हैं special metal read electronically. Option number B आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं हम लोग सेवेंथ क्वेश्चन के साथ। अब इस क्वेश्चन को आंसर करो। देखो एम फाइव ग्रेड कॉन्क्रीट की बात करी है, ठीक है, तो M five grade concrete में भी use for, M five grade concrete हमारा किसके लिए यूज होता है? सिंपली मैसनरी फाउंडेशन के लिए यूज होता है, केमिकल स्टोरेज विजल के लिए, अंडरग्राउंड स्टोरेज टैंक के लिए, या नन ऑफ द अबव को आंसर्स मार्क करोगे। सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। अब इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों का क्या जाएगा? तो एम फाइव ग्रेड कॉन्क्रीट को हम लोग कहाँ पे यूज करते हैं? वेरी गुड। अगर हम एम फाइव ग्रेड कॉन्क्रीट की बात करें तो हम लोग कहते हैं सिंपली मेसनरी फाउंडेशन। कहने का मतलब आप लोग इसको कहाँ पे यूज करते हैं? फाउंडेशंस में यूज करते हैं।
क्योंकि स्ट्रेंथ कम है इसकी, ठीक है। तो हम लोग इसे कहाँ पे यूज करेंगे? फाउंडेशंस में यूज करेंगे। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The instrument use for the accurate centering of the plane table surveying. अगर हम लोग प्लेन टेबल सर्वेइंग की बात करें और हमें सेंटरिंग क्या करनी है, एक्यूरेट करनी है, इसका मतलब हम लोग क्या यूज करेंगे? Spirit level, alidade, plumbing fork, trough compass. फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। और देखो आप लोगों को पता है मैकेनिकल के पेपर की बात करें तो न्यूमेरिकल्स नहीं आए, ऐसे ही आप लोगों के भी नहीं आएँगे क्योंकि इतना टाइम नहीं होता है। और अगर आठ दस न्यूमेरिकल्स आएँगे भी तो वो आप लोगों के इतने ईजी होंगे कि आप लोग उन्हें सॉल्व कर लोगे। रीजनिंग की बात करें तो रीजनिंग में आप लोगों का क्लॉक कैलेंडर नहीं आ रहा है, वही पैटर्न में है जिस पैटर्न में आपके एग्जाम आता था आज से पहले। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो कि सेंटरिंग में आप लोग क्या आंसर्स मार्क करोगे। सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग सेंटरिंग में क्या आंसर्स होना चाहिए? सी आंसर्स के साथ plumbing fork, very good, option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर। अगर हम लोग सेंटरिंग की बात करें तो हम लोग कहते हैं कि प्लम्बिंग फॉर्क से आप लोग क्या करते हैं, सेंटरिंग करते हैं। तो एट क्वेश्चन का आंसर ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The permissible shear stress in concrete depends upon. अगर हम लोग टाउसी, टाउसी की बात करें, परमिसिबल शेयर स्ट्रेस, ये हमारा टाउसी किस पे डिपेंड करता है? हमारे ग्रेड ऑफ कंक्रीट एंड जो भी हमारा परसेंटेज स्टील हमने कंप्रेशन साइड में यूज करा होता है इस पे डिपेंड करता है, या बी में डिपेंड करता है कि सिर्फ ग्रेड ऑफ कंक्रीट पे डिपेंड करता है, या ऑप्शन नंबर सी को मार्क करोगे या ऑप्शन नंबर डी के साथ जाओगे कि grade of concrete and percentage of steel in tension दोनों पे डिपेंड करता है। चलो तो सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपने प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए, आंसर्स करो फटाफट से। टाउसी की वैल्यू अगर हम बात करें कंक्रीट के केस में तो हमारी किस पे डिपेंड करती है? वेरी गुड, आंसर जाएगा grade of concrete and percentage of steel in tension. Option number D आप लोगों का correct answer. Very very important question, exam में पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं हम लोग दसवें क्वेश्चन के साथ। सीबीआर टेस्ट की बात करें तो value of the CBR is calculated at. CBR test में हम लोग अगर सीबीआर की वैल्यू को कैलकुलेट करते हैं तो 2.5 mm की पेनिट्रेशन से करते हैं, 5 mm, 7.5 या 2.5 और 5 mm पेनिट्रेशन दोनों से करते हैं। फटाफट से आंसर्स करें सभी लोग, आज काफी कम स्टूडेंट्स हैं, आज तो आप लोगों का एग्जाम भी नहीं है। आंसर्स करके बताएँ आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। 7.5 mm पेनिट्रेशन ओनली भी आंसर्स आ रहा है, ऐसे आंसर्स नहीं करने हैं। सीबीआर वैल्यू को कैलकुलेट कर रहे हो भाई, 2.5 और 5 mm के पेनिट्रेशन से हम लोग क्या करते हैं, सीबीआर वैल्यू को हम लोग कैलकुलेट करते हैं।
आगे चलते हैं। देखो आप लोगों को ये भी पता है कि अगर हम इसके स्टैंडर्ड स्टैंडर्ड उसकी बात करें तो हम लोग कहते हैं तेरह सौ सत्तर, पाँच की बात करें तो two zero five five K G हम लोग यहाँ पे स्टैंडर्ड लोड की बात करते हैं। ये भी आप लोगों ने ध्यान रखना है। प्रेशर अगर स्टैंडर्ड बोला जाए तो 70 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर 2.5 के लिए, 105 केजी पर सेंटीमीटर स्क्वायर आपके 5 एम एम पेनिट्रेशन के लिए होता है। आगे चलते हैं इलेवेंथ क्वेश्चन के साथ। Flexible pavement distribute the wheel load. आप लोगों से बोला गया है कि फ्लेक्सिबल पेवमेंट हमारा किस तरीके से व्हील लोड को क्या करता है, डिस्ट्रीब्यूट करता है। आंसर्स करके बताएं सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। अब देखो फ्लेक्सिबल पेवमेंट की बात करते हैं तो व्हील लोड को हम लोग किस तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, डायरेक्टली सब ग्रेड पे डिस्ट्रीब्यूट कर देते हैं या हम लोग लेयर बाय लेयर्स हमारा डिस्ट्रीब्यूट होता है, या नन ऑफ द अबव को आंसर्स मार्क करोगे। सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं। आप लोगों के अकॉर्डिंग फ्लेक्सिबल पेवमेंट में आंसर्स क्या होना चाहिए। वेरी गुड। अगर हम लोग व्हील लोड की बात करें तो व्हील लोड आप लोगों का कैसे डिस्ट्रीब्यूट करता है, तो कैसे डिस्ट्रीब्यूट करता है आपका layer by layers to the subgrade. Option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा फ्लेक्सिबल पेवमेंट का। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। If the cross slope of the country is greater than 60%, the terrain is classified as. आराम से सोच समझ के आंसर्स करें सभी लोग और सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं। अब देखो कल जिनका भी एग्जाम है वो क्वेश्चंस को जरूर शेयर करें जिसके, जिससे कि पाँच बजे एनालिसिस किया जाए और थर्टी को जिनका एग्जाम है उनको पॉजिटिव उनको किया जाए कि पेपर बहुत अच्छा आ रहा है। इस क्वेश्चन को आंसर करो कि क्रॉस स्लोप हमारा ग्रेटर देन सिक्सटी परसेंट है तो रोलिंग माउंटेनियस स्टीप प्लेन क्या आंसर्स होना चाहिए। सभी लोग आंसर्स करें सोच समझ के, क्या आंसर्स होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग। तो देखो आप लोगों को पता है कि अगर अप टू द टेन परसेंट आप लोगों से बोला जाए तो हम लोग कहते हैं कि प्लेन आप लोगों का इसी तरीके से टेन परसेंट से टेन परसेंट से ट्वेंटी फाइव परसेंट आप लोगों को बोला जाए तो हम लोग रोलिंग कह देते हैं, रोलिंग कहते हैं हम लोग, और ट्वेंटी रोलिंग कहते हैं, और ट्वेंटी फाइव परसेंट से लेके सिक्सटी परसेंट अगर आप लोगों से कहा जाए तो ये हमारा माउंटेनियस में आता है, और ग्रेटर देन सिक्सटी परसेंट फिर किसमें आ जाएगा आप लोगों का, स्टीप में आ जाएगा। ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, गलत मत करना, एग्जाम में अगर आ जाए तो आंसर्स आप लोगों का जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। ठीक है, वेरी गुड, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। आंसर्स मार्क करो इस क्वेश्चन का, सभी लोग आंसर्स करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। देखो next question, if is the percentage of the water required for normal consistency, water to be added for the determination of the initial setting time. अगर हम लोग इनिशियल सेटिंग टाइम को फाइंड आउट कर रहे हैं तो कितना परसेंटेज ऑफ वाटर को हम लोग यहाँ पे मिलाते हैं, पॉइंट सेवन जीरो पी, पी आपका परसेंटेज ऑफ द वाटर हो गया, point seven five, point eight zero, point eight five. फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन को।
तो इंजीनियर संतोष कुमार जी, शानदार जी, अजय जी, अभिनव जी, उर्वशी जी, चंदन कुमार जी, अनवर जी, ब्रिजेश जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए? Point eight five P, very good. Option number D की बात करें तो पॉइंट एट फाइव पी आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। जब हम लोग साउंडनेस टेस्ट की बात करते हैं तो हम लोग point seven eight into P कहते हैं। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर करो फटाफट से। Pure lime takes a takes a long time to develop adequate strength, ये हमारा एसर्शन है। इसमें रीजन हम लोगों को दे रखा है कि प्योर लाइम को इसलिए लंबा टाइम लग जाता है एक एडिक्वेट स्ट्रेंथ के लिए क्योंकि इसकी स्लो हार्डनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स है। तो आप लोगों के according select your answers according to the coding system given below. आपको बताना है कि दोनों ट्रू है और आर इसका करेक्ट एक्सप्लेनेशन है या नहीं एक्सप्लेनेशन है या कौन सा आप लोगों का ट्रू है। फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। 14 में आपका आंसर्स क्या होना चाहिए? सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। तो 14 में क्या आंसर्स होगा? यस, अगर हम लोग 14 की बात करें तो राइट आंसर्स आप लोगों का ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। अगर हम प्योर लाइम की बात करें तो इसको लंबा टाइम लग जाता है स्ट्रेंथ के लिए क्योंकि इसकी स्लो हार्डनिंग कैरेक्टरिस्टिक्स होती है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Pick up the constituent of the good brick earth whose excess causes the raw bricks shrink and warp during drying and burning. आप लोगों से बोला गया है एक अच्छी ब्रिक की अगर हम बात करते हैं तो इसमें हमारा कौन सा कॉन्स्टिट्यूएंट प्रेजेंट होता है जिसके कारण ये अगर एक्सेस अमाउंट में हो तो हमें श्रिंकिंग एंड वार्पिंग देखने को मिलती है। ठीक है, तो आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। आप लोगों ने ये भी ध्यान रखना है, अगर ब्रिक का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट आप लोगों से पूछा जाए तो एलुमिना आप लोगों का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट होगा। अब इस क्वेश्चन का आंसर्स करें सभी लोग, सभी स्टूडेंट्स आंसर जरूर करें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग 15 क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? यस, एलुमिना आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का राइट आंसर होगा। आगे चलते हैं 16 के साथ। बिटुमिन में भी डिसॉल्व इन, बिटुमिन आप लोगों का किसमें डिसॉल्व होता है? कार्बन डाइऑक्साइड में, वाटर में, सोडियम क्लोराइड में या कार्बन डाइसल्फाइड में? बिटुमिन की बात करें तो हम लोग कहते हैं फ्रैक्शन डिस्टिलेशन आप लोगों को में देखने को मिलता है पेट्रोलियम का। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग ये किसमें डिसॉल्व होता है? सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए कि बिटुमिन हमारा किसमें डिसॉल्व होता है? देखो सोडियम क्लोराइड आंसर आ रहा है। मैंने आप लोगों को क्या बताया कि बिटुमिन हमारा किस किसमें डिसॉल्व होता है? सी सी एल फोर और सी एस टू। बिटुमिन की बात करें तो बिटुमिन हमारा डिसॉल्व होता है सी सी एल फोर और सी एस टू में। ठीक है, तो अगर सी सी एल फोर और सी एस टू में तो सी एस टू आप लोगों का कार्बन डाइसल्फाइड हो गया, तो आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी के साथ चला गया। टार की बात करें तो टार आप लोगों का सॉल्युबल होता है टॉलविन में, तो आंसर ऑप्शन नंबर डी आपका जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The percentage of alumina and silica in good fire clay Very respectively is. अगर हम एक अच्छी फायर क्ले की बात करते हैं तो हमारा एलुमिना और सिलिका का परसेंटेज कितना होता है? सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? देखिए आप लोग रिवीजन करते रहें, क्लास आप लोगों की पूरी दिन भर थोड़ी ना हो रही है, क्लास तो आप लोगों की एक ही टाइम हो रही है और कल क्लास होगी नहीं, कल तो आप लोगों का पेपर है, ठीक है, तो शाम को एनालिसिस होगा। इस क्वेश्चन को आंसर करो, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए। तो 17 का आंसर जा रहा है ऑप्शन नंबर बी, तो 17 का आंसर मार्क करो कि क्या आंसर होना चाहिए। 17 की बात करें, देखो गुड फायर क्ले में बात करा है तो ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा भाई। 25% आप लोगों को एलुमिना देखने को मिलता है और सिलिका आप लोगों को 75% देखने को मिलता है। और अगर सिंपल अगर हम लोग बात करें ब्रिक की, जो सिंपल क्ले आप लोग यूज कर रहे हैं उसके लिए हम लोग एलुमिना को 20% हम लोग कहते हैं और हम लोग सिलिका को 60% हम लोग कहते हैं। क्लियर है? तो अगर अच्छी फायर क्ले की बात करें, जिसे कि हम लोग रेफ्रैक्टरी, रेफ्रैक्टरी ब्रिक्स की बात करते हैं, तो उसमें 25% और 75% देखने को मिलता है। तो गलत नहीं करेंगे इसको, राइट आंसर आपका ऑप्शन नंबर ए के साथ जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Quick lime is, quick lime की बात करें तो slow in setting, rapid in slacking, good in strength. तो आप लोगों के अकॉर्डिंग the correct answer is, फटाफट से आंसर्स करो। देखो अगर आप लोगों को रिवीजन करना है, क्लास नहीं लेनी है, तो किसी ने रोका है क्या आपको? आप आराम से अपना पढ़ सकते हो। आंसर्स करो इस क्वेश्चन का, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। सबकी अलग ही परेशानी है इस दुनिया में। आंसर्स करो कि क्विक लाइम हमारा क्या होता है। सभी लोग आंसर्स करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। 18 में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? यस, 18 की अगर हम बात करें तो ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। क्विक लाइम हमारा क्या है? स्लो इन सेटिंग और रैपिड इन स्लैकिंग। स्ट्रेंथ की बात करें तो स्ट्रेंथ हमें इसकी अच्छी नहीं देखने को मिलती, इसी कारण हम लोग इसे क्या करते हैं, व्हाइट वॉशिंग के लिए यूज करते हैं, मोटार बनाने के लिए यूज नहीं करते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। देखो भाई ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसको 5 स्टार्स मार्क करो, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आपके exam, examination point of view के लिए। आंसर्स करो फटाफट से, सभी लोग आंसर्स करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग 19 क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? मिनिमम सीमेंट कंटेंट आप लोगों से बोला गया है रेनफोर्स कंक्रीट के लिए। अब देखते हैं किसकी तैयारी एक लेवल ऊपर चल रही है कि इसका आंसर्स भी आप लोग करेक्ट कर ले रहे हो। 200 आंसर्स करोगे, 250, 300 या 350 के साथ आंसर्स को यहाँ पे मार्क करोगे।
चलो आंसर्स करें फटाफट से, सभी लोग आंसर्स करें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? मिनिमम सीमेंट कंटेंट हमारा किसके लिए? रेनफोर्स कंक्रीट के लिए। क्या बात है भाई, काफी लोग सी ऑप्शन के साथ, वेरी गुड। देखो ध्यान रखना, अगर आप लोगों से प्लेन कंक्रीट के लिए बोला जाता है, अगर आप लोगों से प्लेन कंक्रीट के लिए बोला जाता है तो प्लेन कंक्रीट के लिए 220 केजी पर मीटर क्यूब हम लोग कहते हैं। इसी तरीके से आरसीसी के लिए अगर आप लोगों से बोला जाता है तो 300 केजी पर मीटर क्यूब हम लोग कहते हैं। तो रेनफोर्स कंक्रीट में आंसर्स सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ 300 आप लोगों का आंसर जाएगा और वेरी वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आपके एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू के लिए ध्यान रखेंगे। प्लेन कंक्रीट में बात करें तो 220 केजी पर मीटर क्यूब और आरसीसी की अगर हम बात करें तो 300 आप लोगों का आंसर जाएगा। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Finishing of concrete surface becomes difficult when the slump of concrete exits. आप लोगों से बोला गया है कि कंक्रीट सरफेस में फिनिशिंग करना हमारे लिए डिफिकल्ट हो जाता है अगर हमारा स्लम्प ऑफ कंक्रीट किससे एग्जिट कर जाता है, 30 एम एम से, 60 एम एम से, 75 एम एम से या 50 एम एम के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। चलो आंसर्स करें सभी लोग, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? देखो आप ऐसा करो, आप अपना रिवाइज कर लो, बाद में देख लेना, ऑफलाइन देख लेना। इस क्वेश्चन का आंसर्स करो कि 20 का आंसर्स क्या होना चाहिए। देखो 20 की अगर हम लोग बात करें तो ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। हमारी फिनिशिंग करना कंक्रीट पे डिफिकल्ट इसलिए हो जाता है, तब हो जाता है जब हमारा स्लम्प क्या हो जाता है, एग्जिट कर जाता है 50 एम एम से। ठीक है, आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Side face reinforcement shall be provided in the beam when the depth of the beam web in a beam exits. आप लोगों से बोला गया है कि हम लोग साइड फेस रेनफोर्समेंट को प्रोवाइड करते हैं अगर हमारी जो डेप्थ है वो कितनी एग्जिट कर जाती है, 50 सेंटीमीटर, 75 सेंटीमीटर, 100 सेंटीमीटर या 120 सेंटीमीटर के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? तो देखो साइड फेस रेनफोर्समेंट हम लोग कब प्रोवाइड करते हैं, जब आप लोगों की जो हमारी डेप्थ ऑफ द बीम है वो हमारी 75 सेंटीमीटर से एग्जिट कर जाती है। तो राइट आंसर आप लोगों का ऑप्शन नंबर बी के साथ जाएगा। आगे चलते हैं, मैक्सिमम डायमीटर अगर बार का पूछा जाए किसके लिए, रिब्ड स्लैब के लिए, तो मैक्सिमम डायमीटर हमारे बार का क्या होता है अगर हम लोग रिब्ड स्लैब की बात करते हैं, 12 एम एम, छह एम एम, बीस एम एम या 22 एम एम।
सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। आज वैसे भी काफी कम स्टूडेंट्स हैं। आप बताओ कि रिब्ड स्लैब में आप लोगों के अकॉर्डिंग मैक्सिमम डायमीटर क्या होनी चाहिए बार की? यस, yes, अगर हम लोग रिब्ड स्लैब की बात करें तो हम लोग कहते हैं मैक्सिमम डायमीटर आप लोगों का 22 mm होना चाहिए। 23 पे चलते हैं, आप देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। देखो आप लोगों से क्या क्वेश्चन बोला गया है कि slump value for arch and side walls of the tunnels. अगर टनल के केस में बात करें, आर्च के केस में बात करें तो स्लम्प की वैल्यू कितनी आप लोगों की कहां से कहां तक वेरी करती है? 90 से 100 तक, 40 से 50 mm तक, सेवन, 70 से 80 तक या 20 से 40 mm आप लोगों का आंसर जाएगा। तो सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का। सभी लोग आंसर्स करें, सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग 23 का आंसर्स क्या होना चाहिए? सो, समझ के आंसर्स करो। आर्चेस और टनल्स में बात करिए तो आप लोगों के अकॉर्डिंग स्लम्प की वैल्यू कितना आप लोगों की वेरी करती है? सोचो इसका आंसर्स और आंसर्स करके बताओ। एक जरूर क्वेश्चन आएगा आप लोगों से स्लम्प की वैल्यू का। इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? देखो भाई, कैनाल अगर हम लोग बात करें लाइनिंग में, अगर हम लोग यहाँ पे बात करें साइड वॉल्स और टनल्स की, तो आंसर्स आप लोगों का जाएगा 90 से 100 mm। भाई जिसका करेक्ट आंसर है बहुत बढ़िया आंसर जाएगा ऑप्शन नंबर ए। आगे चलते हैं हम लोग 24 के साथ। The maximum area of the tension reinforcement in beam shall not exceed. आप लोगों से बोला गया है, आप लोगों से बोला गया है कि बीम्स के केस में बात करें टेंशन रेनफोर्समेंट, इसका मैक्सिमम एरिया की बात करें तो कितना आपका एग्जीड करता है? 0.15%, 1.5, 4% या 1% के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। अब आप लोगों के according maximum area tension reinforcement के लिए कितना होता है? 4%, वेरी गुड। अगर हम लोग टेंशन के लिए बात करें तो भी 4%, कंप्रेशन के लिए बात करें तो भी आप लोगों का 4%। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। As per the I S 456 the pH value of the water shall be. अगर हम लोगों से पीएच वैल्यू वाटर की पूछी जाए तो लेस देन 6 होती है, इक्वल्स टू 6 होती है, not less than 6 या इक्वल्स टू 7 होती है। फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। तो प्रियंका जी, सोनाली जी, अनवर जी, इंजीनियर संतोष कुमार जी, सौमिक जी, अजय जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। और सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और आंसर्स भी करके बताएं। आप बताओ कि पीएच वैल्यू वाटर की कितनी लाई करती है?
आंसर जा रहा है not less than six, very good. Option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा अगर हम लोग पीएच वैल्यू की बात करते हैं। आगे चलते हैं 26 के साथ। The horizontal portion of a step in a stairs case. अगर हम लोग स्टेयर्स केस की बात करते हैं तो जो हमारे स्टेप का हॉरिजॉन्टल पोर्शन होता है इसको हम लोग राइज कहते हैं, फ्लाइट कहते हैं, विंडर कहते हैं या ट्रेड कहते हैं। फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का क्या आंसर होगा। अब विंडर की ध्यान रखेंगे, विंडर क्या होता है, एक ऐसी स्टेप होती है जो कि हमारी डायरेक्शन को चेंज करने के लिए यूज होती है, ठीक है। और अगर लैंडिंग की बात करें तो लैंडिंग हमारा रेस्टिंग एरिया होता है, वो स्टेप नहीं होती है, और विंडर हमारा स्टेप होता है जो कि हमारे डायरेक्शन को चेंज करवाता है। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग आंसर्स क्या होना चाहिए? इस स्टेप का हॉरिजॉन्टल पोर्शन क्या कहलाता है? बहुत ही शानदार आंसर्स के साथ ट्रेड आप लोगों का करेक्ट आंसर होता है। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर। बहुत अच्छे। आगे चलते हैं, फ्लाइट का आप लोगों को पता ही है, राइस आपको पता ही है, विंडर आपको पता ही है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। A foundation is called shallow if its depth is. आप लोगों से बोला गया है कि फाउंडेशन को हम लोग सैलो फाउंडेशन कहते हैं अगर उसकी डेप्थ वन फोर्थ होती है विड्थ के, या हाफ होती है विड्थ के, या थ्री फोर्थ होती है विड्थ के, या इक्वल्स होती है विड्थ के। फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग। फाउंडेशन को हम लोग सैलो फाउंडेशन कब कहते हैं? आंसर्स करें सभी लोग, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। तो सैलो फाउंडेशन हम लोग किसे बोलते हैं? अगर हमारी डेप्थ क्या होती है equals to width, yes, less than या इक्वल्स टू विड्थ हम लोग कहते हैं, इसको हम लोग सैलो फाउंडेशन कहते हैं। सेम अगर डीप फाउंडेशन में हम लोग कहें तो हम लोग कहते हैं greater than its width, right. तो आंसर ऑप्शन नंबर डी के साथ आप लोगों का जाएगा। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, माँ कनिष्टो, अमन सिंह, इंजीनियर संतोष कुमार जी, उर्वशी जी, वेरी गुड। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। A RCC roof slab is designed as a two-way slab if, हम लोग कह रहे हैं कि हम लोग टू वे स्लैब की तरह डिजाइन करते हैं यदि क्या होता है, लाइव लोड होता है हमारे बोथ डायरेक्शन में, या हम लोग कहते हैं कि जो हमारा रेशियो है स्पैन का, मतलब एल वाई और एल एक्स, इसका जो स्पैन है ये हमारा लेस देन टू होता है टू वे स्लैब के लिए, या सी ऑप्शन को राइट करोगे कि स्लैब हमारा कंटिन्यूस होता है टू सपोर्ट्स के लिए, या डिसकंटिन्यूस होता है एजेस के लिए। सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन को। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं आप लोगों के अकॉर्डिंग टू वे स्लैब का आंसर्स क्या होना चाहिए।
Yes, L Y by L X की अगर हम बात करें तो लेस लेस देन टू को हम लोग क्या कहेंगे, two way slab. Greater than two में अगर हम लोग बात करते हैं तो वन वे स्लैब आप लोग कहते हैं। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं 29 के साथ। Bearing plates are use to fix. Bearing plates को हम लोग कहाँ पे यूज करते हैं, क्या फिक्स करने के लिए? तो ऑप्शन नंबर ए को मार्क करोगे flat footed rails to the wooden sleepers, या बी के साथ जाओगे डबल हेडेड रेल्स, या सी के साथ जाओगे, या डी ऑप्शन को राइट करोगे। सभी लोग इस क्वेश्चन का आंसर सोच समझ के करो कि क्या आंसर्स होना चाहिए। ठीक है, तो सभी लोगों को गुड मॉर्निंग। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, आंसर्स भी करके बताएं। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए। 29 का ए ही जाएगा या बी ऑप्शन जाएगा या सी जाएगा? सी भी जा सकता है। आंसर्स करो सोच समझ के क्या आंसर्स होना चाहिए। देखो डी भी आंसर्स आ चुका है, बहुत ही बढ़िया। तो 29 की अगर हम लोग बात करें तो राइट आंसर आप लोगों का जाएगा ऑप्शन नंबर ए के साथ, flat footed rails to the wooden sleepers. अगर हम लोग बियरिंग प्लेट्स की बात करें तो फिश प्लेट्स की अगर हम बात करते हैं तो फिश प्लेट्स हमारी क्या करती है, जो भी हमारे रेल होती हैं उनको ज्वाइन करने का काम करती है। बियरिंग प्लेट्स की अगर स्पाइक्स की बात करें तो ये हमारी वुडन स्लीपर्स को क्या करती हैं, फिक्स करती हैं रेल में। और अगर हम लोग बियरिंग प्लेट्स की बात करें तो ये आप लोग ध्यान रखेंगे कि माइल्ड स्टील और कास्ट आयरन की बनी होती हैं। और ये हमारी फ्लैट फुटेड रेल्स किसके नीचे होती है आप लोगों की, फ्लैट फुटेड रेल्स के हमारे नीचे होती है, जिससे कि वो लोड को अच्छे से डिस्ट्रीब्यूट कर सके। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Wing rails are provided. Wing rails हम लोग कहाँ पे प्रोवाइड करते हैं? Near the tongue rail, near the check rail, near the stock rails या क्रॉसिंग्स में हम लोग प्रोवाइड करते हैं विंग रेल्स को। फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। देखो एसएससी का एग्जाम आप लोग अच्छे से देके आओ, अपना 100% आप लोग देके आओ, देन उसके बाद फिर आप लोगों के पास और भी एग्जाम्स की बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी है, आप लोग उसकी तैयारी कर सकते हो। इस क्वेश्चन का आंसर आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए? सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? देखो विंग रेल्स की अगर हम बात करते हैं तो विंग रेल्स को हम लोग कहाँ पे प्रोवाइड करते हैं? यस, ध्यान रखेंगे, विंग रेल्स को हम लोग प्रोवाइड करते हैं इन क्रॉसिंग्स में। ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। अगर देखो जिस तरीके से यहाँ पे आप लोगों को क्रॉसिंग देखने को मिल रही, तो इसी को ही हम लोग क्या बोलते हैं, विंग रेल्स हम लोग इसे बोलते हैं। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Construction team means, construction team का मीनिंग क्या होता है कि एक इसमें सिर्फ इंजीनियर होता है या आर्किटेक्ट होता है या ओनर होता है या ऑल ऑफ the above के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। सभी स्टूडेंट्स आंसर जरूर करें।
Ma'am UK triple SSC के लिए भी क्वेश्चंस कराना। देखो ये जितने सारे क्वेश्चंस आप लोगों के हो रहे हैं ये सारे के सारे आप लोगों के यूके ट्रिपल एसएससी के लिए भी यूजफुल हैं, ठीक है। तो आप तो हम सोच रहे हैं कि राजस्थान जेई और आपका, आपका यूपी ए के आप लोगों को प्रैक्टिस सेट कराया जाए, जिसमें कि आप लोगों को जीके भी कराई जाए, क्योंकि बिना नॉन टेक के एग्जाम को निकालना काफी टफ हो चुका है। टेक्निकल आप लोगों का कितना भी स्ट्रॉन्ग क्यों ना हो। 31 का आंसर क्या होना चाहिए? Option number D, very good. All of the above आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर डी आपका correct answer. Next question, working costing less than the 20,000 are treated as. अगर हम लोग बात करें लेस देन 20,000 में आप लोग वर्क कर रहे हैं तो ये हमारा एनी प्रोजेक्ट होगा, मेजर प्रोजेक्ट होगा, माइनर प्रोजेक्ट होगा, या ऑल ऑफ द अबव के साथ आंसर्स को मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को जरूर मार्क करें, सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? बिल्कुल यूपी ट्रिपल एसएससी जेई का भी कराएँगे, वेस्ट बंगाल वालों के लिए भी कराएँगे, हम कहाँ जाएँगे? चलो आंसर्स करो इसका। लेस देन 20,000 के लिए आंसर्स क्या होना चाहिए? C answers minor projects, very good. Option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। 33 पे चलते हैं। Railway projects are treated as, railway projects को हम लोग किस तरीके का प्रोजेक्ट कहते हैं? लाइट कंस्ट्रक्शन, हैवी कंस्ट्रक्शन या इंडस्ट्रियल कंस्ट्रक्शन या नन ऑफ these को आंसर्स मार्क करोगे। सभी लोग आंसर जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। यस, पंजाब वाले कहाँ जाएँगे फिर? ऐसे तो फिर डिफरेंट डिफरेंट स्टेट्स की फिर जीके करानी पड़ेगी। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो कि रेलवे प्रोजेक्ट्स को हम लोग ट्रीट कैसे करते हैं, कौन सा कंस्ट्रक्शन है ये? <clears throat> देखो अगर हम लोग रेजिडेंशियल बिल्डिंग की बात करते हैं, रेजिडेंशियल बिल्डिंग की अगर हम लोग बात करते हैं तो रेजिडेंशियल बिल्डिंग में हम लोग क्या कहते हैं कि रेजिडेंशियल बिल्डिंग आप लोगों की आती है लाइट कंस्ट्रक्शन में। किसमें आती है? रेजिडेंशियल बिल्डिंग आप लोगों की आती है लाइट कंस्ट्रक्शन में। और अगर हम लोग बात करें रेलवे प्रोजेक्ट की, तो रेलवे प्रोजेक्ट हमारा किसमें है? हैवी कंस्ट्रक्शन में। इसका मतलब ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। आगे चले नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब देखो आप लोगों को एक्टिविटी, अब इस, इसको आप ही लोग सॉल्व करके बताएँगे, आप लोगों को एक मिनट का टाइम दिया जाता है। देखो इसमें आप लोगों को ऑप्टिमिस्टिक टाइम दे रखा है 2, आप लोगों को मोस्ट लाइकली टाइम दे रखा है 3 और पेसिमिस्टिक टाइम आप लोगों को दे रखा है 7। आप लोगों से बोला गया है कि एक्सपेक्टेड टाइम ऑफ वेरिएंस आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होगा, तो फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। अब इस क्वेश्चन का आंसर्स क्या होना चाहिए? देखो एक्सपेक्टेड टाइम अगर आप लोगों से बोला है तो T naught plus four T L plus T P divided by six आप लोगों का हो जाएगा।
तो देखो टी नॉट की अगर हम बात करें तो दो हो जाएगा, फोर इंटू अगर हम बात करें तो थ्री हो जाएगा, टीपी की बात करें तो सेवन हो जाएगा, डिवाइडेड बाय सिक्स हो जाएगा। ये तो एक्सपेक्टेड टाइम हो गया आप लोगों का। वेरिएंस की बात करें तो टीपी माइनस टी नॉट, ठीक है, वेरिएंस की बात करें तो हमारा क्या हो जाएगा, TP minus T naught upon आप लोगों का सिक्स का होल स्क्वायर हो जाएगा। तो इसमें वैल्यू रख लो seven minus of two upon six का होल स्क्वायर आप लोगों का यहाँ से आ जाएगा, और यहाँ से भी आप लोग सॉल्व कर लो। क्या आंसर आ रहा है आप लोगों का इस क्वेश्चन का, फटाफट से आंसर्स करो, क्या आंसर आ रहा है। यस, अगर इसको करोगे तो ये हमारे पास आ रहा है 3.5, और इसको कैलकुलेट करोगे तो ये हमारे पास आएगा twenty five by thirty six, twenty five by thirty six. एक चीज ध्यान रखना कि वेरिएंस के केस में यहाँ पे आप लोगों का स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, और अगर स्टैंडर्ड डेविएशन बोला होता तो TP minus T naught upon six होता। तो आंसर आप लोगों का किसके साथ जाएगा, ऑप्शन नंबर सी के साथ जाएगा। सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ, 35। Which of the following is a weakness of the bar chart? Bar chart की वीकनेस कौन सी है? इंटरडिपेंडेंसी ऑफ द एक्टिविटीज, किसी पे डिपेंडेंट नहीं है, प्रोग्रेस हमें पता नहीं लग पा रही है, अनसर्टेनिटीज हैं, या ऑल ऑफ द अबव आप लोगों का आंसर जाएगा अगर बार चार्ट की वीकनेस की बात होती है। सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का आप लोगों का अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए। देखो बार चार्ट की अगर हम लोग बात करें तो ये सारी की सारी क्या है, बार चार्ट की वीकनेस है। इसका मतलब ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। फिर इसी के ओवरकम करने के लिए फिर आपका माइलस्टोन चार्ट आता है। आगे चलते हैं हम लोग 36 के साथ। The process of incorporating changes and rescheduling और रीप्लानिंग is called. आप लोगों से बोला गया है कि जो भी हम लोग चेंजेस कर रहे हैं, साथ ही साथ दोबारा से शेड्यूल कर रहे हैं, दोबारा से प्लानिंग कर रहे हैं, इसको हम लोग क्या नाम देते हैं? रिसोर्स लेवलिंग नाम देते हैं, रिसोर्स स्मूथनिंग नाम देते हैं, अपडेटिंग नाम देते हैं, या क्रिटिकल पाथ शेड्यूलिंग आंसर्स आप लोग करोगे। सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का। सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। तो हम लोग क्या कहते हैं कि चेंजेस और रीशेड्यूलिंग और रीप्लानिंग हम लोग कर रहे हैं, इसका मतलब ये हमारा अपडेटिंग है। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The first method invented for planning projects was, आप लोगों से बोला गया है कि फर्स्ट मेथड हमारी कौन सी इंट्रोड्यूस करी गई थी प्लानिंग प्रोजेक्ट के लिए? बार चार्ट था, माइलस्टोन, क्रिटिकल पाथ मेथड या पर्ट के साथ आप लोग आंसर्स को मार्क करोगे। तो 37 में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए? 37 की अगर हम लोग बात करें तो आप लोगों का राइट आंसर जाएगा बार चार्ट मेथड। ये सबसे पहले हमारा आया था, सबसे पहले इंट्रोड्यूस हुआ था, तो ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा।
आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर्स करो फटाफट से, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। देखो आप लोगों से बोला गया है a concrete having a slump of 70 mm। ध्यान रखना एक स्लम्प का क्वेश्चन जरूर आप लोगों से पूछा जाएगा आपके एग्जाम में। अब आप लोगों से बोला गया है कि स्लम्प की वैल्यू 70 mm है, तो ये स्लम्प हमारा किस तरीके का है, ड्राई है, सेमी प्लास्टिक है, प्लास्टिक है या फ्लोइंग है। सभी लोग आंसर जरूर करें। तो देखो स्लम्प की वैल्यू अगर 70 mm है तो इसे हम लोग क्या कहते हैं? तो मैंने आप लोगों को बताया है, यस मैंने आपको बताया कि 0 से 5 सेंटीमीटर की अगर बात करें तो ड्राई आंसर्स, 5 टू 10 के आंसर्स बात करें तो प्लास्टिक आंसर्स आप लोग मार्क करोगे। और जब ऐसे आंसर्स आप लोग याद रखोगे तो 70 mm आप लोगों का 5 से 10 सेंटीमीटर के बीच में आएगा, इसका मतलब प्लास्टिक आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा, ऑप्शन नंबर सी करेक्ट। आगे चलते हैं 39 के साथ। Sinking fund is, sinking fund हमारा क्या है? ऑप्शन नंबर ए, ऐसा फंड जिसमें कि हम लोग क्या कर रहे हैं, अपने अगर स्ट्रक्चर को दोबारा से रिबिल्ड कर रहे हैं, अगर उसकी लाइफ ओवर भी होगी उसके लिए जो हम लोगों ने फंड रखा है उसको हम लोग सिंकिंग फंड कहते हैं। या ऑप्शन नंबर बी को मार्क करोगे या सी के साथ या डी के साथ। सभी लोग आंसर जरूर करें। सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं। सिंकिंग फंड में आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए? यस yes, अगर हम लोग सिंकिंग फंड की बात करें तो हम लोग कहते हैं ऐसा फंड जो कि हम लोगों ने किसके लिए रखा है, हम लोगों ने दोबारा से स्ट्रक्चर को रीबिल्ड करने के लिए रखा है। और अगर हम ये बात करें तो टोटल कॉस्ट ऑफ प्रोजेक्ट में 90% of the cost of the project को हम लोग क्या रखते हैं, सिंकिंग फंड के लिए रखते हैं, क्योंकि 10% तो हमें स्क्रैप वैल्यू से मिल जाता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Critical path lies along the activities having total float. Float आप लोगों से बोला गया है। अगर क्रिटिकल पाथ की बात करते हैं तो टोटल फ्लोट की वैल्यू यहाँ पे क्या होती है, पॉजिटिव होती है, नेगेटिव होती है, जीरो होती है या सेम होती है। फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग फोर्टी क्वेश्चन का आंसर क्या होना चाहिए? यस, yes, अगर हम लोग बात करें तो टोटल फ्लोट हमारा जीरो होता है। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा अगर हम फोर्टी क्वेश्चन की बात करें। आगे चलते हैं हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब देखो आप लोगों को टेपर्ड बार दे रखा है, mild steel bar circular in cross section, section tapers from 40 mm diameter एक साइड से, 28 20 डायमीटर आप लोगों का दूसरे एंड से, एंड लेंथ आपको 800 mm दे रखी है। और आपको इसमें बता रखा है कि ये एक्सियल पुल हमको 20 किलो न्यूटन देखने को मिल रहा है। ई की वैल्यू भी आप लोगों को दे रखी है टू इंटू टेन की पावर फाइव न्यूटन पर एम एम स्क्वायर। आप लोगों से बोला गया है कि increase in the length of the rod will be. तो देखो अगर आप लोगों से टेपर्ड बार की बात करें तो इस तरीके से आप लोगों को टेपर्ड बार देखने को मिलता है, ठीक है। और इसमें अगर हम बात करें तो ये आप लोगों का 20 एम एम का डायमीटर हो गया, ये हमारा 20 एम एम का।
ये हमारा 20 mm का डायमीटर आप लोगों का हो गया और ये हमारा क्या हो गया, 40 का हो गया। आपको पता है कि टैपर्ड बार है तो हमारे पास क्या होता है, फोर पी एल अपॉन हमारे पास होता है pi E into D one into D two हमारे पास होता है, यस और नो। और अगर देखो फोर इंटू पी की अगर हम लोग बात करें तो पी आप लोगों को कितना दिया है, 20 किलो न्यूटन दिया है, तो 20 इंटू टेन क्यूब आप लोगों का आ जाएगा। एल की बात करें तो एल आप लोगों का 800 हम लोग को दिया है, पाई को आप लोगों ने चेंज करना नहीं है। ई की वैल्यू टू इंटू टेन की पावर फाइव आप लोगों को दे रखी है। डी वन की बात करें तो 40 आप लोगों को दे रखा है, डी टू की बात करें तो 80 आप लोगों को दे रखा है। यहाँ से इसको सॉल्व करोगे तो आप लोगों का आंसर आएगा टू अपॉन फाइव पाई। इसका मतलब आंसर आप लोगों का जा रहा है ऑप्शन नंबर बी के साथ। क्लियर है? तो इस तरीके का अगर क्वेश्चन आता है तो देखो पाई की वैल्यू आप लोगों को चेंज करनी नहीं तो आराम से आप लोग इसे सॉल्व कर सकते हैं। आगे चलते हैं 42 के साथ। What is the shear stress at the neutral axis in a beam of isosceles triangular section with a base of 20 mm and height आपका 20 mm दिया गया है। शेयर फोर्स आप लोगों को 3 किलो न्यूटन का दिया गया है। बस इस तरीके का क्वेश्चन भी सोम से पूछा जा सकता है। तो देखो अगर हम लोग ट्रायंगुलर सेक्शन की बात करते हैं, बेस 40 है और 20 है। सबसे पहले तो ये पता होना चाहिए कि शेयर स्ट्रेस न्यूट्रल एक्सिस में कितना होता है। तो अगर हम बात करें तो हमें पता है कि शेयर स्ट्रेस न्यूट्रल एक्सिस में होता है four by three, four by three into four by three into tau average आप लोगों के पास होता है। टाउ एवरेज की अगर हम लोग बात करें तो we upon ए आप लोगों के पास हो जाएगा। यहाँ से अगर हम लोग देखें तो शेयर फोर्स आप लोगों को 3 किलो न्यूटन दिया है, तो यहाँ से हमारे पास 3 किलो न्यूटन आ जाएगा। तो देखो वी हमारे पास 3 किलो न्यूटन आ जाएगा, इसका मतलब 3 इंटू टेन क्यूब आप लोगों का आ जाएगा। एरिया की बात करें तो एरिया आपका ट्रायंगल है, तो ध्यान रखेंगे one by two into base into height, twenty into thirty आप लोगों का आ जाएगा। ठीक है, यहाँ से सॉल्व करेंगे टाउ एवरेज को तो आप लोगों का आ रहा है 10, इसको सॉल्व करोगे तो 10 आएगा। तो यहाँ पे आप लोगों का क्या चला जाएगा, four by three multiply by tau average की अगर हम लोग बात करें तो four by three multiply by आप लोगों का यहाँ से आ जाएगा। ठीक है, टाउ एवरेज को देख लेना आप लोग क्या आ रहा है, टोटल आप लोगों का टोटल टाउ एवरेज नहीं, टोटल आप लोग यहाँ से इस वैल्यूज को यहाँ पे पुट करोगे तो आप लोगों के पास आ रहा है टोटल टाउ न्यूट्रल एक्सिस आप लोगों का आ रहा है 10 एमपीए। ठीक है, सॉल्व कर लेना, इजी है कैलकुलेशन। तो आंसर आप लोगों का जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। ध्यान रखेंगे आप लोगों से मैक्सिमम शेयर स्ट्रेस नहीं पूछा गया है जो कि 1.5 इंटू टाउ एवरेज होता है, आप लोगों से न्यूट्रल एक्सिस पे पूछा गया है तो four by three into tau average होगा। इसको आप लोग इस वैल्यूज को आप लोग क्या रखोगे, टाउ एवरेज में यहाँ पे रखोगे, आप लोगों का आंसर जो यहाँ पे आएगा वो 10 एमपी आप लोगों का आंसर जाएगा। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The estimated time required to perform an activity is, अगर हम लोग किसी भी एक्टिविटी को कर रहे हैं और उसके लिए हमें एक एस्टिमेटेड टाइम दिया गया है कि आपको इतने दिनों बाद, अगर हम कहें कि 4 डेज में आप लोगों को ये काम कंप्लीट करना है, तो ये इसका क्या कहलाता है, इवेंट कहलाता है, डमी कहलाता है, ड्यूरेशन कहलाता है या फ्लोट कहलाता है।
सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। समझ में नहीं आया, इसमें समझ में क्यों नहीं आया? यस, बेस आप लोगों का 40 है ना, तो 40 मल्टीप्लाई बाय 20 कर लो, बात तो सेम ही है। उसके बाद टाउ एवरेज में रख लो। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। तो यहाँ पे अगर हम लोग बात करें कि एस्टिमेटेड टाइम को हम लोग क्या कहते हैं, तो क्या आंसर्स होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग? यस, अगर हम लोग एस्टिमेटेड टाइम की बात करें जो कि किसी भी एक्टिविटी को परफॉर्म करने के लिए यूज होता है, इसको हम लोग कहते हैं ड्यूरेशन। तो राइट आंसर आप लोगों का जाएगा ऑप्शन नंबर सी के साथ। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। अब ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट है। देखो क्या बोला गया है कि मैक्सिमम टोटल सेटलमेंट किसके लिए? आइसोलेटेड फाउंडेशन के लिए। एक बात ध्यान रखना कि ये सेटलमेंट का क्वेश्चन एक ना एक क्वेश्चन आप लोगों से जरूर पूछा जाएगा, चाहे फिर फ्लेक्सिबल फुटिंग से पूछा जाए, चाहे फिर रिजिड फुटिंग से पूछा जाए, फिर चाहे फिर आप लोगों से आइसोलेटेड फाउंडेशन कहा जाए, फिर चाहे आप लोगों से डिफरेंशियल सेटलमेंट पूछा जाए, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आप लोगों का जरूर पूछा जाना है। तो सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं। आप देखते हैं इस क्वेश्चन को कौन राइट आंसर्स करके बताते हैं। आइसोलेटेड फाउंडेशन की बात करिए, वो भी क्ले सॉइल के लिए, तो मैक्सिमम टोटल सेटलमेंट कितना होता है? 25, 40, 65 या 100 एम एम। वेरी गुड भाई, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ। देखो अगर हम लोग आइसोलेटेड फाउंडेशंस की बात करते हैं तो हम लोग कहते हैं कि सैंड के केस में आप लोगों का होता है 40 एम एम, और अगर हम लोग क्ले के केस में बात करें तो क्ले के केस में हम लोग कहते हैं 65 एम एम। इसका मतलब ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। ध्यान रखना एक और बात, अगर आइसोलेटेड फाउंडेशन की बात करें तो ये आप लोगों का होता है। राफ्ट की बात करें तो राफ्ट में भी सैंड के लिए हम लोग कहते हैं कि 40 से 65 तक वेरी करता है, और क्ले की बात करें तो 65 से 100 तक आप लोग आंसर्स मार्क करोगे। अगर आप लोगों से पूछा जाता है डिफरेंशियल सेटलमेंट, तो डिफरेंशियल सेटलमेंट में ध्यान रखना कि सैंड के केस में आप लोगों को 25 mm देखने को मिलता है और क्ले के केस में आप लोगों को 40 mm देखने को मिलता है। अगर हम लोग किसकी बात करते हैं, डिफरेंशियल सेटलमेंट की बात करते हैं। क्लियर है यहाँ तक सभी लोगों को? तो ये पॉइंट जरूर ध्यान रखना, एग्जाम में जरूर पूछा जाएगा। आइसोलेटेड फाउंडेशन पूछ लिया जाए तो क्या आंसर्स मार्क करना है, राफ्ट फाउंडेशन पूछ लिया जाए तो क्या मार्क करना है, और डिफरेंशियल सेटलमेंट अगर आप लोगों से पूछ लिया जाए तो आप लोगों ने क्या आंसर्स करना है। ध्यान रखना है इन चीजों को, क्योंकि एक क्वेश्चन जरूर आप लोगों से सेटलमेंट का पूछा जा सकता है। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। देखो हाई माउंटेनियस रीजन की बात हो रही है तो कौन सी टाइप की रूफ को हम लोग जनरली रिकमेंड करते हैं बिल्डिंग्स के लिए? तो shed type, gable type, gambrel type या मेंसल टाइप। ऑप्शन नंबर आप लोग किसको मार्क करोगे?
सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। अब आप लोगों के अकॉर्डिंग हाई माउंटेनियस रीजन्स में हमारी कौन सी रूफ हम लोग प्रेफर करते हैं? यस yes, अगर हम हाई माउंटेनियस रीजन्स की बात करें तो हम लोग गैम्बल टाइप की रूफ को यहाँ पे प्रेफर करते हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। In which of the following pairs both trees yield soft wood. अगर आप लोगों से बोला जाए कि सॉफ्ट वुड हम लोगों को किससे, कौन सा ऐसा पेयर है जिससे हम लोगों को सॉफ्ट वुड ऑब्टेन होती है, तो देवदार एंड शीशम, चीड़ एंड साल, साल एंड टिक या चीड़ एंड देवदार। फटाफट से आंसर्स करें इस क्वेश्चन का। सभी लोग आंसर जरूर करें, सभी स्टूडेंट्स अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। तो आप लोगों के अकॉर्डिंग सॉफ्ट वुड हमारी कौन सी है? तो चीड़ एंड देवदार के साथ वेरी गुड। अगर हम लोग बात करें तो आप लोगों का ऑप्शन नंबर डी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा 46 क्वेश्चन का। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The term string is used for. अगर हम लोग स्ट्रिंग की बात करें तो स्ट्रिंग हमारी क्या होती है? इस चेयर का अंडर साइड को हम लोग स्ट्रिंग बोलते हैं, या आउटर प्रोजेक्टिंग एज को थ्रेड की, आउटर प्रोजेक्टिंग एज को क्या बोलते हैं थ्रेड की, हम लोग नोजिंग बोलते हैं। अब या तो सी ऑप्शन राइट करोगे आप लोग या हम लोग डी ऑप्शन को राइट करेंगे। सभी लोग आंसर जरूर करें इस क्वेश्चन का, और सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर भी जरूर करें। आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होना चाहिए, क्या आंसर होगा? स्ट्रिंग हमारा क्या है? आप लोगों को पता है कि एक स्लोपिंग मेंबर है which supports this steps in stairs. Option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर जाएगा। देखो ये आप लोगों का स्लोपिंग मेंबर्स है जिसमें हमारे डिफरेंट डिफरेंट स्टेप्स हम लोगों को स्टेयर्स के देखने को मिल रहे हैं। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। The stone whose crushing strength is maximum is. आप लोगों से बोला गया है ऐसा स्टोन जिसकी क्रशिंग स्ट्रेंथ हम लोगों को मैक्सिमम देखने को मिलती है, तो ये कैसा आपका स्टोन है? तो ग्रेनाइट है, चॉक है, स्लेट है या सैंडस्टोन है? तो नरेश कुमार जी, प्रियंका जी, इंजीनियर संतोष कुमार जी, सभी लोग बहुत अच्छे आंसर्स के साथ, वेरी गुड। अब इस क्वेश्चन का आंसर्स आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या होना चाहिए? क्रशिंग स्ट्रेंथ हम लोगों को मैक्सिमम देखने को मिलती है कौन से स्टोन की? तो देखो आप लोगों को पता है इग्नियस रॉक की हम लोगों को सबसे ज्यादा स्ट्रेंथ देखने को मिलेगी, तो ऑप्शन नंबर ए आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। 49 पे चलते हैं। The maximum number of steps in a flight should generally be restricted to. अगर आप लोगों से बोला जाए कि एक फ्लाइट में, जिसको हम लोग कहते हैं unbroken series of the steps, तो मिनिमम कितने आपके स्टेप्स होते हैं? तो 3 होते हैं। तो मैक्सिमम कितने होते हैं? 10, 12, 15 या नो लिमिट?
सभी लोग आंसर जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। तो देखो अगर हम फ्लाइट की बात करते हैं तो मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेप जो हम लोगों को देखने को मिलते हैं, हम लोग क्या कहते हैं कि 12 हमारे मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टेप्स रहते हैं। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर्स। आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन के साथ। Which of the following cement contains maximum percentage of the dicalcium silicate? आप लोगों के अकॉर्डिंग C2S की वैल्यू, C2S dicalcium silicate सबसे ज्यादा किसमें होता है? ओपीसी में होता है, लो हीट में होता है, रैपिड हार्डनिंग में या सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट में? सभी लोग आंसर जरूर करें। और आज शाम के 8 बजे की क्लास में हम लोग करेंगे आरसीसी के जितने भी आप लोगों के आरसीसी के आप लोगों के जितने क्वेश्चंस बन सकते हैं जो कि कोडल प्रोविजंस में है, ठीक है। तो चाहे वो कवर से रिलेटेड हो, आपके रेनफोर्समेंट से रिलेटेड हो, उन क्वेश्चंस को हम लोग आज की शाम की क्लास में करेंगे। और फिर कल तो आप लोगों का एग्जाम ही है, फिर कल शाम 5 बजे आप लोगों का एनालिसिस होगा, जिसमें कि जो 30 को एग्जाम दे रहे हैं कि उनके लिए एक तरीके से उनको पता लग जाए कि क्वेश्चन पेपर किस तरीके से आ रहा है। इस क्वेश्चन को आंसर्स करें कि क्या आंसर्स होना चाहिए। डी आंसर्स कर रहे हो सल्फेट रेजिस्टिंग सीमेंट, क्या आंसर होगा? लो हीट सीमेंट। और एक सीमेंट से भी क्वेश्चन जरूर आप लोगों से पूछा जाएगा। तो आज जो शाम का सेशन रहेगा वो ऐसा रहेगा कि सबसे ज्यादा क्वेश्चन कहाँ से पूछे जाएँगे। देखो एक तो आप लोगों से पूछा जाता है टाइप्स ऑफ सीमेंट, जो भी हमारे सीमेंट के टाइप्स होते हैं उनसे आप लोगों का कौन सा सीमेंट कहाँ पे यूज होता है। तो आज शाम के सेशन को कुछ इस तरीके से रखा जाएगा जो कि मोस्ट प्रोबेबल आप लोगों के क्वेश्चन होंगे एग्जाम में। आगे चलते हैं 51 के साथ। इस क्वेश्चन को आंसर करो फटाफट से, सभी लोग आंसर्स करके बताएँ इस क्वेश्चन को आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होगा। मिनिमम कंक्रीट कवर की बात करिए, reinforcement under sea water should be. चलो आंसर्स करके बताएँ कि आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर्स होना चाहिए। सभी स्टूडेंट्स वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें और आंसर्स करके बताएँ। देखो अगर हम सी वाटर की बात करें तो अंडर सी वाटर में हम, हम लोग कितना मिनिमम कंक्रीट कवर को यूज करते हैं, 40 एम एम, 50 एम एम, 75 एम एम, 90 एम एम। फटाफट से आंसर्स करो इस क्वेश्चन का। देखो इसका आंसर 75 एम एम आप लोगों का दिया है, बुक में आप लोगों का आंसर 75 एम एम ही दिया गया है। चलो आंसर्स करो इस क्वेश्चन का। सब में इसका आंसर 75 एम एम दिया गया है, लेकिन हम अंडर सी वाटर की बात करें तो 50 एम एम आप लोगों का मिनिमम कंक्रीट कवर होता है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। 52 पे चलते हैं। Design hourly volume is equals to, design hourly volume आप लोगों का किसके इक्वल होता है? सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें। आप लोगों के लिए आंसर्स क्या होना चाहिए? 2% से 3% of AADT annual average daily traffic, या ऑप्शन नंबर बी को मार्क करोगे 5 टू 7%, या सी ऑप्शन के साथ जाओगे 7 टू 8%, या डी को आंसर्स मार्क करोगे। सभी लोग आंसर्स करें फटाफट से।
आंसर्स क्या होना चाहिए आप लोगों के अकॉर्डिंग? इस क्वेश्चन को आंसर्स करो 52। आंसर जाएगा आप लोगों का ऑप्शन नंबर सी के साथ, seven to eight percent of the AADT। Option number C आप लोगों का करेक्ट आंसर। 53 पे चलते हैं। शंटिंग सिग्नल की बात करिए, जो हमारा रेड बैंड होता है वो 45 डिग्री में आप लोगों का इंक्लाइंड है, तो ये हमारा क्या इंडिकेट करता है? स्टॉप इंडिकेट करता है, प्रोसीड इंडिकेट करता है, या ऑप्शन नंबर सी को मार्क करोगे या डी के साथ जाओगे। सभी लोग आंसर जरूर करें, आप लोगों के अकॉर्डिंग क्या आंसर होगा। सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क करें और आंसर्स भी करके बताएं। क्या आंसर्स करोगे? रेड बैंड हमारा इंक्लाइंड हो गया 45 डिग्री में, इसका मतलब ये क्या इंडिकेट करता है? ये हमारा प्रोसीड इंडिकेट करता है। ऑप्शन नंबर बी आप लोगों का करेक्ट आंसर। आगे चलते हैं 54 के साथ। ये देखो आप लोग क्या कह रहे हैं, इसको प्रोसीड कह रहे हैं। आगे चलते हैं, the binder normally use in flexible pavement construction is. Flexible pavement construction की बात करें तो कौन से बाइंडर को हम लोग यूज करते हैं? सीमेंट को यूज करते हैं, लाइम को यूज करते हैं, बिटुमिन को यूज करते हैं, या नन ऑफ द अबव आप लोगों का आंसर जाएगा। तो देखो अगर हम लोग बात करें फ्लेक्सिबल पेवमेंट कंस्ट्रक्शन की, तो हम लोग कौन से बाइंडर्स को यूज करते हैं? बिटुमिन को हम लोग यूज करते हैं। ऑप्शन नंबर सी आप लोगों का करेक्ट आंसर। 55 में अगर हम बात करें तो मिनिमम डिजाइन स्पीड आपकी हेयर पिन बैंड्स, ऐसे बैंड्स हैं, हेयर पिन बैंड्स हैं, तो हिली रोड्स में हमारी मिनिमम डिजाइन स्पीड क्या रहती है? आंसर्स करें आप लोग इस क्वेश्चन का, फिर जीके के सेक्शन को हम लोग शाम की क्लास में करेंगे। तो देखो आज की शाम की क्लास में आप लोगों को कोई प्रॉब्लम है कि शाम की क्लास नहीं होनी चाहिए ऐसा कुछ, क्योंकि देखो शाम की क्लास में हम लोग ना आपके जो आरसीसी में रेनफोर्समेंट कवर से और आपके सीमेंट से कौन सा सीमेंट आपका यूज होता है, जो आप लोगों के की की पॉइंट्स हैं इनको हम लोग डिस्कस कर लेंगे, इनसे रिलेटेड क्वेश्चंस को कर लेंगे, तो मे बी बेनिफिट ही होगा आप लोगों को। या आप लोग चाहते हैं कि क्लास को ऑफ कर दिया जाए, ठीक है, तो आप लोग जरूर कमेंट सेक्शन में बता देना कि क्लास को क्या करना है। आंसर्स करो, हिल रोड्स में आप लोगों का क्या आंसर जाएगा? आंसर जाएगा 20 kilometre per hour. Option number A आप लोगों का करेक्ट आंसर होगा। और यहाँ पे आप लोगों के 55 क्वेश्चंस ओवर होते हैं, जीके के क्वेश्चंस को हम लोग शाम को करेंगे, ठीक है। तो सभी लोग अपनी प्रेजेंस को भी जरूर मार्क कर लें, सभी लोग वीडियो को लाइक शेयर जरूर करें। शाम की क्लास में मन की बात कीजिए। देखो मन की बात, मन की बात क्या, अब तो आप लोगों का एग्जाम है, मन की बात क्या करेंगे बताओ, ठीक है। तो शाम की क्लास होनी चाहिए, क्लास परसों एग्जाम है काफी लोगों का। चलिए तो आज शाम की क्लास करते हैं। तभी मैं आप लोगों से कह रही हूँ एक घंटे की क्लास है। देखो आप लोगों को ना ही कंटेंट प्रिपेयर करना है, आप लोगों ने तो खाली क्लास में आना है और एक घंटे में 60 क्वेश्चंस देखने हैं, ठीक है, और देखे हुए क्वेश्चन याद रहते हैं। और जितना आप लोग एग्जाम से पहले चीजों को देखते हुए जाओगे, अगर मे बी यहीं से क्वेश्चन आप लोगों का आता है तो आप लोग आंसर्स भी अच्छे करके आओगे। तो आज शाम के क्वेश्चंस कुछ इस तरीके से रहेंगे जो कि मोस्ट प्रोबेबल आप लोगों के टॉपिक्स होते हैं। जैसे कवर से क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे आप लोगों से सीमेंट से क्वेश्चन पूछा जाता है, ड्यूटी डेल्टा का क्वेश्चन होता है, जो, जो आप लोगों के मोस्ट प्रोबेबल क्वेश्चंस होते हैं उनको हम लोग आज शाम की क्लास में कर लेंगे। कल मॉर्निंग में आप लोगों का ऑफ रहेगा, ठीक है, शाम को 5 बजे आप लोगों का एनालिसिस रहेगा।
चलो चलो, मन की बात को बाद में करेंगे जब आप लोगों की जॉब लग जाएगी, ठीक है। कंटिन्यू क्लास मैम। चलो आज शाम की क्लास को करते हैं, कल मॉर्निंग में मैक्सिमम स्टूडेंट्स का एग्जाम है तो कल आप लोगों की मॉर्निंग ऑफ रहेगा और फिर उसके बाद अगर हम बात करें तो पाँच बजे एनालिसिस रहेगा क्योंकि काफी लोगों का तीस को एग्जाम है। अब देखो टेंशन ना लो, टेंशन में क्या रखा है, आप लोग एक एग्जाम दे के आओ, फुल अपना हंड्रेड परसेंट दे के आओ। अगर आप लोग टेंशन लोगे, नर्वस फील करोगे तो जो चीज़ आप लोगों को आती होगी आप लोग उसको भी गलत करके आओगे। तो इससे अच्छा है कि जितनी चीज़ें आती हैं उसमें आप लोग हंड्रेड परसेंट अपना दे के आ जाओ, जिससे कि आप लोगों को ये भी टेंशन ना रहे कि हम लोगों ने पढ़ा था, हम लोगों को आता भी था, फिर भी हम लोग गलत करके आए। आप लोगों ने ये सोचोगे कि हाँ हमने इतना ही पढ़ा था, हमको इतनी ही चीज़ें आती थी और हम लोग इतनी ही चीज़ों को क्या करके आए, सही करके आए हैं। अदरवाइज ज़्यादा टेंशन और ज़्यादा नर्वस फील करोगे तो जो क्वेश्चंस आप लोगों को आते होंगे वो क्वेश्चंस भी आप लोगों के गलत होंगे, और जिसमें सबसे ज़्यादा दुख होता है, जो चीज़ नहीं आती है उसमें कभी भी दुख नहीं होता है, जो चीज़ हमें आती है और उसको हम लोग गलत करके आते हैं, इसी में सबसे ज़्यादा रिग्रेट आप लोग फील करोगे। चलिए चलिए, thank you so much and all the very best. शाम की आप लोगों की क्लास होगी तो सभी स्टूडेंट शाम को भी लाइव बने रहें। चलिए, थैंक यू।